Students, good morning. Uh, today we are on the chapter number seven whose title is measurement. Measurement का मीनिंग है मापना, कि किसी भी चीज़ को हम मापते हैं। क्यों मापते हैं? कि ये पता लगाने के लिए कि कोई भी चीज़ कितनी लंबी है या कितनी छोटी है, ठीक है, या डिस्टेंस दो जगह के बीच में कितना है, वो लेंथ नापने के लिए भी हम मेज़रमेंट, मतलब जो मेज़र करते हैं चीज़ों को। और मेज़रमेंट करने के अलग-अलग तरीके होते हैं, ठीक है। जैसे हमारे पास स्केल होता है, अगर आपने किसी बड़े भाई बहन का देखा हो तो मेज़र करने के लिए काम आता है। और कभी-कभी जब हाइट को मापते हैं तो भी हम इंच टेप का यूज़ करते हैं या फिर मेजरिंग टेप का यूज़ करते हैं। लेकिन पहले के ज़माने में ये चीज़ें नहीं होते थे, तो हम जो तब लोग थे वो हैंड स्पैन का या फिर फुट स्पैन का यूज़ करते थे। लेकिन जो हैंड है, हैंड स्पैन जैसे ही ऐसे मापते थे ऐसे चीज़ों को, ऐसे कि ये कितनी लंबी है, कितनी हैंड स्पैन है। लेकिन जो हैंड स्पैन है वो अब किसी का तो छोटा होता है, किसी का बड़ा होता है। छोटे बच्चे का छोटा हैंड स्पैन होगा, हैंड स्पैन मतलब ऐसे कि ये कितना लंबा है। अगर मैं पेंसिल की बात करूँ तो देखो हैंड स्पैन मतलब ये एक, एक, एक हाथ से लंबी है मेरे एक हाथ से, एक हैंड स्पैन से। लेकिन अगर आप मेज़र करोगे तो आपका वन हैंड इसमें आ जाएगा। तो अलग-अलग क्योंकि साइज़ होता है, बच्चों का अलग साइज़ होता है, और पर्सन टू पर्सन मतलब एक, एक आदमी से दूसरे आदमी का जो हैंड स्पैन है वो चेंज होता है, वेरी करता है। वेरी का मतलब, अ, डिफरेंट होता है, अलग होता है, ठीक है। इसलिए अगर कोई चीज़ हम लेने गए और हमने हैंड, मान लो कपड़ा लेने गए और हैंड स्पैन से उसको मेज़र किया तो वो एक्यूरेट नहीं होगी, मतलब एक सही माप नहीं होगा। अलग-अलग साइज़, अब किसी को टेन हैंड स्पैन में छोटा मिल जाएगा कपड़ा, किसी को बड़ा मिल जाएगा अगर बड़े हैंड होंगे तो। इसलिए क्या हुआ फिर ये इंची टेप और स्केल और मेजरिंग टेप बनी उसके बाद, जिनकी हेल्प से हम एक, अगर एक बंदा वन मीटर ले रहा है तो हर एक बंदे, मतलब जो भी वन मीटर लेगा कोई भी आदमी, तो उसकी लेंथ एक फिक्स होगी कि हाँ भाई ये वन मीटर है और इतना ही दूसरे को भी मिलेगा, तो कोई वो नहीं रहेगा, कंफ्यूजन नहीं रहेगा, ठीक है। लेकिन अभी भी कई बार हम चीज़ों को मापते हैं हैंड स्पैन से या किसी भी चीज़ से, ठीक है। तो अब वो सिर्फ कंपेरिजन करने के काम आती हैं वो चीज़ें। जैसे अब शॉर्टर और लॉन्गर है, देखो लॉन्गर और शॉर्टर का यूज़ कब करते हैं? लॉन्गर मतलब लंबा, शॉर्टर मतलब छोटा। लेकिन कब लंबा और छोटा? जब दो चीज़ों में हम कंपेयर करते हैं। पहले भी हम कर चुके हैं चीज़ें कि ई आर जो लगा है, लॉन्ग के साथ ई आर लगा है, वो कब लगता है? जब हम दो चीज़ों में कंपेयर करते हैं। कि जैसे ये दो पेंसिल हैं, देखो अब एक छोटी है तो उसको शॉर्टर बोला है, जो लंबी है उसको लॉन्गर बोला है। ऐसे लैडर, लैडर मतलब सीढ़ी, L A double D E R इसकी स्पेलिंग होती है लैडर की, ये लॉन्गर है और ये शॉर्टर है, ठीक है। अब इसमें देखो पूछ बोल रहा है कि टिक द लॉन्गर, कि टिक करना है हमें लॉन्गर वाले को। दो लीफ दिए हुए हैं, अब इनमें से लॉन्गर कौन सा है उस पर हमें टिक करना है, ठीक है। तो हम टिक कर देंगे इसको ऐसे टिक कर देंगे। अब देखो दो ब्रूम दिए हुए हैं यहाँ पे। ब्रूम का मतलब झाड़ू, ठीक है, B R O O M, broom, broom मतलब झाड़ू। अब इसमें से कौन सा लॉन्गर है उस पर टिक कर देंगे ऐसे, ठीक है। अब टिक द शॉर्टर, अब दो हमें रोप दी हुई है, रस्सी दी हुई है, ठीक है, उनमें से शॉर्टर, अब देखो शॉर्टर बोला है, छोटी वाली को टिक करना हमें, तो शॉर्टर कौन सी है, ये वाली है, तो इस पर टिक कर देंगे, ठीक है। उसके बाद देखो यहाँ पे दो स्टिक हैं, इनमें से कौन सी स्टिक शॉर्टर है उस पर टिक कर देंगे। नेक्स्ट पेज पे आ जाओ। अब देखो अभी तो दो चीज़ों में कंपेयर कर रहे थे पिछले पेज पे, अब हम इस पेज पे दो से ज़्यादा चीज़ों में कंपेयर कर रहे हैं। जब हम दो से ज़्यादा चीज़ों में कंपेयर करते हैं तो उसमें हम ई एस टी जोड़ देते हैं। जैसे लॉन्ग है, लॉन्ग सिंपली अगर एक ही चीज़ कहते हैं कि ये चीज़ लंबी है तो हम लॉन्ग लिखते हैं, लेकिन अगर दो चीज़ों में करते तो लॉन्गर, लेकिन हम तीन चीज़ों में बता रहे हैं कि सबसे लंबी कौन सी है तो उसके लिए हम ये लॉन्गेस्ट का यूज़ करते हैं, या सबसे छोटी कौन सी तो शॉर्टेस्ट का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो लेकिन दो से ज़्यादा चीज़ें होती हैं तो हम ई एस टी लगा रहे हैं चीज़ों के साथ, ठीक है, कंपेयर कर रहे हैं ये भी। अब देखो इसमें मिर्ची दे रखी है, तीन रेड चिल्ली दे रखी हैं, ये सबसे लॉन्गेस्ट है मतलब सबसे लंबी है ये वाली, और ये सबसे छोटी वाली है तो शॉर्टेस्ट लिखा हुआ है। अब हम इसे पूछ रहा है टिक द लॉन्गेस्ट. अब दो हमें चप्पू दिए हुए हैं जो सेलिंग करने के काम आते हैं, मतलब नाव चलाने के काम आते हैं, ठीक है। चप्पू हैं, एक पे ब्लू कलर लगा हुआ है ऐसे ऊपर डंडे पे, एक पे रेड लगा हुआ है, एक पे ग्रीन लगा हुआ है। अब हमसे पूछ रहा है कि लॉन्गेस्ट कौन सा है, तो सबसे लॉन्गेस्ट कौन सा है, रेड वाला, ठीक है, तो इस पे टिक कर देंगे हम रेड वाले पे। उसके बाद देखो ये क्या दिए हुए हैं, कॉर्न दिए हुए हैं, भुट्टा जिसको हम बोलते हैं कॉर्न, स्वीट कॉर्न तो आप सब खाते ही होंगे, बहुत टेस्टी लगता है, मीठा मीठा बहुत अच्छा लगता है। अब इसमें भी हमें सबसे लॉन्गेस्ट वाले को टिक करना है। देखो सबसे लॉन्गेस्ट कौन सा ये है, तो इस पर टिक कर देंगे, ठीक है। उसके बाद देखो टिक द शॉर्टेस्ट. अब हमें छड़ी दी हुई है, तीन छड़ी दी हुई है। अब पूछ रहा है टिक द शॉर्टेस्ट, तो सबसे छोटी कौन सी है, बीचल वाली, मिडल वाली है, तो मिडल वाली पे हम टिक कर देंगे, शॉर्टेस्ट है ये, सबसे छोटी है। अब हमें बोल रहा है टोलर और शॉर्टर, ठीक है, कि जो लंबा है और छोटा है, मतलब देखो ये हाइट में टोलर है, जो हाइट में है ना, अभी तक तो हमें ये जो चीज़ें थी ये छोटी मतलब लंबाई में बोल रहा था, लॉन्गर मतलब लंबाई की बात कर रहा था, टोलर अब हमें हाइट के बारे में कह रहा है कि किसकी जो टोल है किसकी ज़्यादा लंबी हाइट है, और छोटा मतलब जो छोटा है हाइट में, ठीक है। तो ये लंबा और छोटा है, तो लंबा कौन है, देखो जिराफ, एक जिराफ और एक जिराफ का बच्चा दे रखा है, तो टोलर ये है, ऊंचा है, इसकी हाइट ज़्यादा है, और ये शॉर्टर है। ऐसे दो <clears throat> दो किसान हैं, दो आदमी हैं, <coughs> एक टॉलर है मतलब एक लंबा है और एक शॉर्टर है। और उनके जो हैंड में जो स्टिक ली हुई है उन्होंने, वो भी टॉलर और शॉर्टर है उनके अकॉर्डिंग। ये टॉलर है और ये शॉर्टर है। उसके बाद देखो टिक द टॉलर. अब हमें बताया है, इनमें से बताना है कि कौन सा टॉलर है, ठीक है। एक बर्ड तो बहुत टॉल है, लंबा है, और एक छोटा है, शॉर्ट है, तो टॉलर के नीचे टिक करना है, ठीक है। टॉलर ये वाला बर्ड है। उसके बाद देखो काव है और एक उसका काल्फ है, बच्चा बछड़ा है उसका। तो टॉलर कौन है उसमें से? काव है टॉलर, तो काव को टिक करेंगे। उसके बाद देखो टिक द शॉर्टर. अब एक डॉगी है और एक पप्पी है, है ना, हाँ, और पपी जो डॉगी है वो तो लंबा है और ये शॉर्टर है। शॉर्टर वाले को टिक करेंगे अब की बार हम। शॉर्टर कौन है? पप्पी, वो तो लॉन्ग, वो तो कैसा है? टॉलर है। ऐसे ही एक पेड़, दो प्लांट हमें दिए हुए हैं, ठीक है। प्लांट कौन सा शॉर्टर है? ये शॉर्टर है और ये कैसा है? टॉलर है। तो इस वाले को टिक करेंगे क्योंकि हमसे तो शॉर्टर पूछा हुआ है, शॉर्टर पे टिक कर देंगे। नेक्स्ट पेज पे आ जाओ। अब देखो टॉलेस्ट और शॉर्टेस्ट, अभी दो में कंपेयर कर रहे थे, अब फिर ज़्यादा में कर रहे हैं। अब सबसे तीन चीज़ों में सबसे लंबा, सबसे लंबी जो हाइट है वो किसकी है? टॉलेस्ट बिल्डिंग कौन सी है? ये वाली है। शॉर्टेस्ट कौन सी है? ये वाली है। पहले ये बता दिया हमें, ठीक है। अब अब देखो नीचे वाले में भी प्लांट दिए हुए हैं तीन, एक टॉलेस्ट है, सबसे लंबा प्लांट है, और एक सबसे छोटा है, शॉर्टेस्ट है वो। अब टिक द टॉलेस्ट. अब तीन बर्ड दिए हुए हैं, सबसे टॉलेस्ट कौन है? ये तो नहीं है, ये मिडल है, मिडल की हाइट है इसकी, ये है सबसे टॉलेस्ट, <clears throat> तो इसके नीचे टिक कर देंगे। ये शॉर्टेस्ट है, इस पर टिक नहीं करेंगे। अब टिक द शॉर्टेस्ट. अब तीन जोकर दिए हुए हैं, एक छोटा है, फिर एक थोड़ा बड़ा और एक बहुत बड़ा है। ये तो टॉलेस्ट है, ठीक है। शॉर्टेस्ट कौन सा है? ये है। शॉर्टेस्ट के नीचे टिक करेंगे, ठीक है। उसके बाद देखो नेक्स्ट पेज पे आ जाओ, थिकर और थिनर, ठीक है, मोटा और पतला, ठीक है। थिक मतलब मोटा, थिनर मत, थिन मतलब पतला, लेकिन दो में कंपेयर कर रहे हैं इसलिए ई आर लगा है। थिक का मतलब मोटा, थिन का मतलब पतला, ठीक है। अब इसकी जो चोटी है, ठीक है, वो थिनर है और इसकी चोटी थिकर है, मोटी है, ठीक है। ऐसे ही धागे की वो दी हुई रील दी हुई है, एक थिकर है और एक थिनर है, ये मोटी है, ये पतली है। अब टिक द थिकर. अब दो ब्रूम दिए हुए, झाड़ू दिए हुए, हमें थिक वाले को टिक करना है। थिक मतलब मोटा, तो इस ये वाला मोटा है तो इस पर टिक करेंगे हम थिकर। उसके बाद देखो दो स्टेम है, ट्रंक है, ट्री की ट्रंक है। ट्री का ट्रंक मतलब जो उसकी जो तना होता है ना, जिसके ऊपर पेड़ खड़ा होता है, स्टेम बोलते हैं उसको हम। छोटा अगर प्लांट है तो, लेकिन अगर ट्री है तो उसी चीज़ को हम ट्रंक बोलते हैं, ठीक है। ये पेड़ का कौन सा थिक है? ये वाला थिक है, तो इसके नीचे टिक कर देंगे हम।
उसके बाद देखो टिक द थिनर, अब पतले वाले को करना है हमें, है ना। अब हमें क्या दिया हुआ है, एरो दिए हुए हैं तो, है ना, तो पतला कौन सा है, थिन कौन सा है, ये वाला है थिनर, तो इस पे टिक कर देंगे। उसके बाद देखो दो रोप दी हुई है, एक मोटी है मतलब थिक है और एक थिनर, मतलब दो में कंपेयर करने से थिनर है और ये थिकर है, तो थिनर करना है हमें टिक, तो थिनर के नीचे टिक करेंगे, तो इसके नीचे टिक कर दिया हमने। ओके, नेक्स्ट पेज पे आ जाओ, थिकेस्ट एंड थिनेस्ट, ठीक है। अब वही चीज़ अब तीन चीज़ों में कंपेयर कर रहे हैं। अब हम पहले दो में कर रहे थे, सबसे मोटी सबसे पतली, ठीक है। ये वाली बुक सबसे मोटी है, थिकेस्ट बोल रहे हैं, ये सबसे पतली है, थिनेस्ट बोल रहे हैं, ठीक है। ऐसे ही हमें चार्ट पेपर फोल्ड कर रखा है सब, या फिर मैट भी हो सकता है, ये पता नहीं क्या है, लेकिन सबसे मोटा कौन सा इन तीनों में से ये है, ठीक है। तो थिकेस्ट बोलेंगे इसको, और जो सबसे पतला उसको थिनेस्ट बोलेंगे, ठीक है। ऐसे बच्चा अगर कोई सबसे मोटा है तो उसको फैट, फैटेस्ट बोलते हैं वैसे, ठीक है, फैट। और अभी चीज़ों के बारे में बात करें तो ये थिकेस्ट और ये थिनेस्ट है। उसके बाद देखो थिक, टिक द थिकेस्ट। अब पेंसिल है, तीन पेंसिल हैं, एक रेड है, एक ब्लू है, एक ग्रीन है। जो रेड वाली है वो सबसे मोटी है, मतलब थिकेस्ट है, तो उसके नीचे टिक कर देंगे। सबसे मोटी वाली ये रेड पेंसिल है, इसके नीचे टिक कर दिया। टिक द थिनेस्ट, सबसे पतली कौन सी है, अब देखो इसमें तीन हमें ब्रश दे रखी हैं, पेंट ब्रश है ये, आ, पेंट करने के काम आती हैं। तो थिनेस्ट पूछा है, ये तो थिकेस्ट है, मोटी है, ये बीच की है, और ये सबसे थिनेस्ट है, ये है, इसके नीचे टिक करेंगे। उसके बाद देखो heavier and lighter. That's all for today's class. Have a nice day.